जब से गाजा में इसराइल हमाज सुथी शुरू हुआ है तब से यमन की हुती विद्रूही एक्टिव हो गए है गाजा में इसराइली हमले के विरोद में हुतीयों ने जहाजों का शिकार बनाना शुरू किया लाल सागर से लेकर अदन की खाड़ी तक गुजरते जहाजों को निशाना बनाया जा रहा है एक दो नहीं बलकि दर्जन भर से जादा जहाजों को अब तक नुकसान पहुँचाया जा चुगा तो वहीं हूतीयों के हमले से कई जहाज समंदर के आगोश में समा गए हूतीयों के हमले खास तोर से इस्राइल अमेरिका समेट पश्चिमी देशों से जुड़े जहाजों पर ही हो रहे हैं लंबी दूरी के रॉकेट, मिसाइल और शतरनाक ड्रोनों ने पश्चिम देशों की चिंता बढ़ा दी है दरसल हूती विद्रोही लाल सागर के एक बड़े तटिय इलाके पर कबज़ा रखते हैं और यहीं से वो जहाजों को निशाना बनाते हैं लाल सागर में जहाजों की सुरक्षा पर मन राता खत्रा इतना बड़ा हो गया है कि प्रमुख शिपिंग कमपणियों ने अब इस इलाके से जहाजों का गुजरना बंद कर दिया है एक बार फिर हूतियों ने अपनी ताकत का प्रदर्शन करते हुए और इसराइली कारवाई का विरोज जताते हुए बड़ा हमला कर मिडिलीस में संसनी मचा दी है इरान समर्थित यमन के हूति विद्रोईयों के सेन प्रवक्ता यहया सारी ने इसका खुलासा किया है बताया गया कि हूति विद्रोईयों ने लाल सागर और बाब अलमंदव स्ट्रैट में बड़ा हमला किया समू ने लड़ाकों के कई बैलिस्टिक और नौसेनिक मिखाईलों और ग्रोन के साथ ताबर तोड़ हमला किया हूति लड़ाकों ने पोच 44 को दो बार अपना निशाना बनाया ऐसा दावा किया जाता है कि हूतियों का ये हमला एकदम सटीक रहा बता दें कि ये स्ट्रेट लाल सागर को अदन की खाड़ी और हिंद महा सागर से जोड़ता है जो व्यापार के नजर से बेहत एहम सी रूट माना जाता है नफदत लगवात बहरी लगना वो ऑनाया जाता है वो वशवाद कि यान तो अ dispया है वो बार एफिया अम्हा इाड़ता हिंदाना वी अफ़ता हुआ ओनाया अमली लावरन इा एकष्रेट वे उता लगमाना लबान वावा है इला मुवानिए फिलस्तीन मुष्टला वो तम इस्तिहदाफ हा मरतें अलॉला फिल बहर अछमर वा थानियत फी बाब मनदब वजालिक बादद मिन स्वारीख बहरीयति मुनासिब इन्न अमलियाति अल्गुवाति मुसलाहति यमनिया लन तटवगफ इल्ला बिएगाफि अल्गुवान वरफई लिए फिलस्तीनी फी गिताः गज्जा गौर तलब है कि बीते दिनों ही यमन के हुटी विद्रोहियों ने दावा किया था कि अरब सागर के पास अमेरिकी जंडे वाले जहास पर अब तक की सब लेड़ सप्ता के बाद आया था यह हमला इतना भीशड होगा इसकी उमीद भी किसी ने नहीं लगाई थी ऐसा दावा किया गया कि यूएसेस ट्वाइट डी एसन खौवर ने स्वदेश लोटने के बाद इलाके में आने वाले नए अमेरिकी विमान वाहग जहाजों के पह निंदा की यमन में निकाली इस रैली को अब तक की सबसे बड़ी रैली का नाम दिया जा रहा है इसमें फलिस्तीनियों के लिए लगातार समर्थन और इसरायल के सहयोगियों खिलाफ आर्थिक भहिशकार की मांग की गई यू कर दो節 कर दो को अ कर दोदो市 में जा जा ममाग कर दोदहर और ट्रातार समर्भा की माम् Kenneth